जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको 2022 की सबसे भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। नए वर्ष को लेकर हम सभी उत्साहित रहते हैं। आने वाला साल हमारे लिए कैसा रहने वाला है, सबके मन में यह जिज्ञासा होती है कि जो साल बीत चुका उसे भुलाने की कोशिश करें और आने वाला समय कैसा रहे। भगवान के नाम से साल की शुरुआत करें। 2022 में प्रतिदिन भगवान शिव जी की पूजा करें। घर में पारद शिवलिंग ला करके जरूर रखें। कुछ ही दिनों में 2021 को अलविदा कह देंगे और नया साल 2022 का आगमन होगा। 2021 हर किसी के लिए मिला जुला रहा, किसी के लिए बहुत अच्छा रहा तो किसी के लिए काफी मुसीबत भरा भी ये साल रहा है। कुछ ही दिनों में 2022 शुरू हो जाएगा। नव वर्ष 2022 के आगमन में डेढ़ महीने का करीबन समय रह गया है, लेकिन सबके मन में यह विचार है कि 2022 रहेगा कैसा। 2021 तो सबने देख लिया, कितनी मुसीबतें आई लोगों के, तो इसलिए आज मैं आपको भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। ये राशियां बेहद ही भाग्यशाली हैं और लगभग इनका समय बहुत ही अच्छा रहने वाला है। एक प्रकार से देखा जाए तो इन राशियों के लिए यह साल शानदार रहने वाला है। आने वाला 2022 कई सारी खुशियां लेकर के आने वाला है। सबसे पहले है mesh Rashi. mesh Rashi के ऊपर मंगल की शुभ दृष्टि, गुरु का शुभ योग, साथ ही बुध का सहयोग, जो mesh Rashi को बेहद ही भाग्यशाली बनाएगा। आने वाला समय mesh Rashi के लिए बेहद ही शुभ रहने वाला है। 2022 बहुत ही अच्छा आपके लिए रहेगा। मान सम्मान बढ़ेगा। नौकरी आप कर रहे हैं तो आपको लाभ मिलेगा, प्रमोशन होगा, व्यापार में उन्नति मिलेगी, हर प्रकार के कार्य बनने आपके शुरू हो जाएंगे। प्रत्येक कार्यों में रुकावटें आ रही थी तो वह रुकावटें भी आपकी दूर होंगी। संतान धन प्राप्ति के योग बनेंगे। दूसरी जो राशि है वह है mithun rashi. mithun rashi भूमि जायदाद का योग बनेगा, मान सम्मान बढ़ेगा, व्यापार बहुत ही अच्छा आपका रहने वाला है। ये जो राशि पर बता रहा हूं ये नाम के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूं, कुंडली के हिसाब से नहीं है, लग्न के हिसाब से, सिर्फ राशि के नाम हिसाब से आपके जो राशि बैठती है उस हिसाब से आप अपना राशिफल जान सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा आप कह सकते हैं कि mithun rashi का समय भी बेहद ही अच्छा रहने वाला है। मान सम्मान, संतान धन प्राप्ति के योग बनेंगे, साथ ही नए कार्यों की शुरुआत रहेगी और परिवार में भी आपके में खुशी का माहौल रहेगा। बहुत ही अच्छा योग। तीसरी राशि singh Rashi के जातकों के लिए नव वर्ष 2022 शुभ और भाग्यशाली होने वाला है। singh राशि के जातकों को 2022 में कई प्रकार के नए अवसर मिलेंगे।
सही प्रकार से आपको लाभ मिलेगा, हकीकत में लाभ मिलेगा जो आपको मिलना चाहिए था। आने वाला समय आपके लिए बहुत ही अच्छा है। जिस प्रकार से मेष राशि के योग बने हुए हैं, उसी प्रकार से सिंह राशि के भी बहुत ही अच्छे योग हैं। पुत्र प्राप्ति के लिए, संतान प्राप्ति के लिए आपका समय अच्छा है। वाहन आदि का सुख भी आपको मिलेगा, परिवार का सुख आपको मिलेगा, पिता का सहयोग आपको मिलेगा, परिवार की हर खुशी आपको मिलेगी। लेकिन कुछ परेशानियां भी आएंगी जो बाहर के लोग आपके काम में अड़चने डाल सकते हैं। इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। आने वाला समय आपके लिए बेहद ही अच्छा रहेगा। वही तुला राशि, तुला राशि के लिए भी ये समय बेहद ही अच्छा रहेगा। हालांकि थोड़ी सी परेशानियां इनकी जरूर आएंगी, लेकिन लगभग मेला जुला ये प्रभाव रहेगा तुला राशि वालों के लिए। आने वाला समय आपके लिए कई सफलता लाएगा तो कई असफलताएं भी आपको देखने को मिलेंगी। अगली जो राशि है वह है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातकों को भी नव वर्ष 2022 काफी शुभ फलदायी रहने वाला है। वृश्चिक राशि के लोगों के लिए नए अवसर आएंगे। इस राशि के जातकों को संतान धन प्राप्ति का लाभ मिलेगा, सरकारी क्षेत्रों से भी लाभ मिलेगा, बाहर जाने के योग बनेंगे। साथ ही आपके नए कार्यों की शुरुआत होगी, जिसकी वजह से आपके और आपके परिवार में विशेष हर्ष रहेगा। खुशियों लेकर के आने वाला है ये साल आपके लिए। नए साल की बदलाव बहुत ही अच्छा रहने वाला है। कैरियर, धन प्राप्ति, संपत्ति में इजाफा, साथ ही आपके कार्य में विशेष लाभ मिलेंगे। वहीं धनुराशि भी लगभग मध्यम प्रकार का योग रहेगा। धनुराशि भी अच्छी रहेगी, इनके योग भी अच्छे रहेंगे। कोई तीसरा व्यक्ति आएगा बाहर से, जिससे के द्वारा आपको विशेष लाभ मिलेगा, उसके सहयोग से आपका व्यापार अच्छा चलेगा। नौकरी में प्रमोशन व विद्यार्थियों को विद्या क्षेत्र में लाभ मिलेगा। जिनकी शादी में अड़चन आ रही थी तो उनके शादी के योग बनेंगे और संतान के योग भी बनेंगे। प्रति शनिवार की शनिवार को पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाना है सभी राशि वालों को, और सात परिक्रमा लगानी है अपनी मनोकामना बोल करके। राशिफल के साथ साथ उपाय पर भी विशेष ध्यान दें। पूरे साल गौ माता का पूजन करना है। एकादशी, गुरुवार, पूर्णमासी, अमावस्या, इन दिनों पर गौ माता की पूजा जरूर करें। गौ माता को रोटी, गुड़, हरी दुर्वा, ये चीजें जरूर खिलाएं, इससे आपके योग बहुत ही अच्छे बनेंगे। कुंभ राशि, इस राशि के जातक जब भाग्य की बात आती है तो धन लाभ की उम्मीद सबसे ज्यादा इसको रहने वाली है। 2022 धन के लिए आपके लिए बहुत ही अच्छा है।
नए प्लान बनेंगे आपकी, जिनमें सफलता मिलेगी। जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे, लेकिन ज्यादातर सफलताएं भी आपको मिलेंगी। वहीं मकर राशि के लिए भी यह साल मिला जुला रहेगा। संतान धन प्राप्ति के योग तो बनेंगे ही, साथ ही आप जिस कार्य के लिए प्रयासरत हैं, जो कार्य आप करना चाहते हैं, कार्य आपका सफल नहीं हो पा रहा था, वह कार्य आपका जरूर सफल होगा। अक्सर कई बार ऐसा होता है, हम अच्छी खासी मेहनत करते हैं, भागदौड़ करते हैं, लेकिन हमें सफलता नहीं मिल पाती, तो वो ग्रहण का प्रभाव होता है। कई बार ऐसी परिस्थितियां इंसान के सामने हो जाती हैं जब आपको सफलता नहीं मिल पाती। कई बार ऐसा होता है जब ग्रहण का अच्छा योग हो तो आदमी बहुत जल्दी तरक्की करता है, नौकरी में प्रमोशन मिलते हैं, व्यापार क्षेत्र अच्छा चलता है, साथ ही पुत्र प्राप्ति के, संतान प्राप्ति के योग भी बन जाते हैं, वाहन आदि का सुख मिलता है। तो ये कार्य आपको 2022 में विशेष ज्यादा मिलेंगे, लाभ मिलेगा। भगवान कृपा से जो समय आपका बीत गया उसे भूल जाएं और आने वाले समय की तैयारी करें, वर्तमान को अच्छा बनाएं। साथ ही भगवान की पूजा पाठ पे भी ध्यान दें। प्रतिदिन सूर्यदेव को अर्घ देना, भगवान के सामने दीपक जलाना, भगवान शिव की, भगवान विष्णु की पूजा करना, गौ माता का पूजन करना, ये आपके लिए बेहद ही शुभ है। कर्म करने से भाग्य बदल जाता है, इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। तो मेन मेन बातें मैंने आपको बताई हैं, विस्तार से अगले वीडियो में आपको जानकारी प्राप्त होगी। तो ये राशियां बेहद ही शुभ है, इनके लिए समय अच्छा रहने वाला है। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें जिससे सबको पता चल सके आने वाला समय आपके लिए अच्छा रहे। और साथ ही जो पहली बार आप वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बगल में घंटी के बटन को दबा दें हर वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए। जय श्री कृष्ण।